ये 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 इतना मद्रा आ रहा है ये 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 इतना सोर क्यों मचा रहा है और तू हर समय ये मुबाइल में क्या करते रहता है है मैं गेम खेल रहा हूं गेम खेल रहा हूं कभी पर लिख नहीं सकता है क्या जब देखो गेम खेलते तरणी राता है, अरे पापा पर लिख कर क्या करूंगा, मैं तो बहुत होसियार लड़का हूँ न, पर लिख कर क्या करेगा, अरे परहगा लिखेगा, तरभी तो अच्छी नुकरी मिलेगी, धिर सारा रूप्या पैसा कमारे क्या जरूरत है, मेरे पास इतना बड़ा घर है, आपके बाद ये सब तो मेरा ही होगा ना अरे चुपकर जब देखो फाल्तू बात करते रहता है अरे क्यों चिल्ला रहे हो सुबा सुबा भी सांती से नहीं रह सकते हो गया अरे चुपकर ये सुबा सुबा मुबाईल लेकर गेम खेल रहा है परहाई तो कभी करता ही नहीं क्या रहे चिट्टू तुबर सुबर मुबाइल लेकर गेम खेले लगा अरे मम्मी पर लिखकर क्या करूँगा मैं तो बहुत होस्यार लर्का हुँ ना बहुत होस्यार लर्का हुँ ना मैं सब सबाल का जवाब दे दूँगा आप पूछो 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 चल बता मोधी जी परधान मंतरी कैसे बना ये सबाल तो बड़ी आसान है ये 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 तो बता ना फिर चाय बेचकर वो बच्पन में चाय बेचते थे और चाई बेच बेच कर परधान मंतरी बन गया वाँ, वाँ, क्या जवाब दिया है वाँ, देखा मैं कितना होसियार बच्चा हूं अरे चुपकर चल बता, राहूल गांदी अब तक परधान मंतरी क्यों नहीं बन पाया क्योंकि उन्होंने बच्पन में बेच कर परदान मंत्री बनूंगा क्या बोला पढ़ाई निखाई नहीं करेगा चाय की दुकान खोलेगा परदान मंत्री बनेगा हैं परदान मंत्री बनेगा हैं अपर थोड़ दो अरे गल्ती हो गई गल्ती हो गई